तो हेलो गाइस, हम आ चुके हैं लाइव और लाइव में सर एक बार, हाँ, तो हम आ चुके हैं लाइव और लाइव में मैं आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। ज्वेलरी तो मैं फ़िलहाल अभी दिखा नहीं पाऊँगा। Five took longer than five minute straight protect your account. Okay ठीक है, तो अभी अपन लाइव करने वाले हैं और लाइव में मैं आपको कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ, कुछ नई चीज़ें बताने वाला हूँ, क्योंकि Instagram में अभी एक डेढ़ साल से प्रॉपर यूज़ नहीं कर रहा था, तो अब जो है वो Instagram हम लोग यूज़ करेंगे, ठीक है। और Instagram मैं प्रॉपर यूज़ करूँगा, उसमें proper reel videos with face, मैं भी उसमें विथ फेस आऊँगा। थोड़ा सेविंग वेविंग करा लेता हूँ, फिर आपके सामने आऊँगा, ठीक है। ऐसे ही आऊँगा तो बोलोगे आप भी पागल बुद्धि। तो अपन क्या है ना, प्रॉपरली अच्छे से मस्त एकदम आएंगे वीडियोस के साथ में। बहुत सारे इन्फ्लुएंसर, बहुत सारे लोग हमारे साथ अभी जुड़ने वाले हैं, क्योंकि हमारी शॉप ओपन हो चुकी है। और परसों ही मैंने पूजा की है एज अ ओपनिंग, बहुत ग्रैंड ओपनिंग। मैं किसी भी उस चीज़ पे ज़्यादा बिलीव करता नहीं हूँ, तो सिंपली मैंने पूजा किया है। और उसके बाद अब हम लोग अपना शॉप रेडी हैं स्टार्ट करने के लिए। और शॉप के पहले दिन हमको मिला है fifty six fifty six thousand का ऑर्डर कनाडा से। अभी मैं इसका नंबर नहीं दिखाऊंगा, ठीक है। तो अभी हमारे पास जो ऑर्डर आए हैं, पहला ही ऑर्डर है शॉप ओपन होने के बाद में कनाडा से। तो कनाडा से हमारा पहला ऑर्डर है और कनाडा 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 कनाडा। तो कनाडा से छप्पन हज़ार के ऑर्डर आए हैं, जो कि बहुत सारे पीसेस हैं। तो ये सब भी मैं जब इसका वो करूँगा तो ये सब के भी रील बनाएंगे हम लोग। खैर ऑर्डर तो ऑस्ट्रेलिया से मुझे ऑलरेडी दो लाख का ऑर्डर भी आया है बहुत पहले, एक साल डेढ़ साल पहले। अभी जो रिसेंटली में fifty six hundred fifty six thousand का जो ऑर्डर आया है वो कनाडा से ऑर्डर है, इन्होंने ऑलरेडी पहले भी दिया हुआ है। अभी मेरा शॉपिफाई थोड़ा सा तकलीफ है, ओपन नहीं हो पा रहा, पाँच मिनट रुकने बोल रहा है, तो अपन पाँच मिनट रुक के फिर अपन शॉपिफाई ओपन करेंगे और उसके बाद प्रॉपर एक वीडियो बनाएंगे। वहाँ फिर मैं आपको एक वीडियो के हिसाब से अपना यूट्यूब का चैनल भी, अपने अवार्ड अवार्ड ये बाकी तीन चार जगह रखा हुई है अवार्ड के लिए, अपना आगे आने वाले टाइम पे अपन इसको प्रॉपरली करेंगे, ठीक है। तो अब Instagram में होने वाला है बवाल, क्योंकि मैं आ चुका हूँ। अब Instagram में हम लोग करेंगे लाइव और लाइव में मैं आपको ज्वेलरीज दिखाऊंगा। और देखो, मैंने स्टार्ट किया है अपना बिजनेस जीरो से। मैंने अपना बिजनेस के लिए एक रुपए भी अपने घर से नहीं लगाए हैं। सिंपल एक फ़ोन से स्टार्ट किया हुआ था और नॉर्मल मैंने जो किया हुआ है आज मैं एक अपना शॉप खोला हूँ और बहुत जगह मेरा अभी अच्छे खासे बिजनेस चल रहे हैं, डेढ़ दो करोड़ का टर्नओवर होता है और ये सब मैं आप लोगों को बताऊंगा। देखो, मैं कोई मोटिवेशनल स्पीकर भी नहीं हूँ, मैं कोई बिजनेस कोच भी नहीं हूँ, मैं बहुत बड़ा कोई ये सब भी नहीं है, लेकिन ये है कि मैं जो अपना एक्सपीरियंस है, जो पर्सनल एक्सपीरियंस है, वो मैं आपको करूंगा। और अभी मेरे साथ थोड़ी तकलीफ चल रही है, क्योंकि जानते हो ना, जैसी सर मुंडाते ही ओले पड़े वाला कहानी है ना, ये सबके साथ होता है, अपने साथ भी हुआ है। तो सर मुंडाते ही ओले पड़े, ये वाला सिस्टम अपने साथ भी हुआ है, तो उसको भी मैं आपको बताऊंगा कि क्या तकलीफ हुई है। अभी अभी थोड़ी सी तकलीफ चल रही है हमको, दो चार दिन या एक आध हफ्ते में वो ठीक हो जाएगी, इसलिए अभी मैं दो तीन दिन से वीडियोस भी नहीं डाल रहा था। पहले दूसरे सिटी में हमारा ऑफिस था, अभी वो ऑफिस हम लोग क्लोज कर दिए हैं बिलासपुर में, तो अभी रायपुर में नया ऑफिस रहेगा। अगर जिस किसी को जॉब करना है या किसी को इंटर्नशिप करना है तो आप हमारे zevar में आ सकते हैं। हमारा ऑफिस भी है, नीचे हमारी पूरा ये शोरूम है, ऊपर हमारा ऑफिस रहेगा, इतने बड़ा ऑफिस है, तो वहाँ ऑफिस में आपको प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाएगी, आपको सिखाया जाएगा, आपको बताया जाएगा डिजिटल मार्केटिंग से लेके आपको बिजनेस कैसे करना है, वेंडर कहाँ से मिलेंगे, सारी चीज़ें आपको मैं बताऊंगा। और मैं तो खुद हूँ ही, आपको मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस, क्योंकि देखो मैं एक छोटे सिटी से हूँ और ज़्यादा कुछ मुझे भी नहीं पता कि मैं इतने छोटे सिटी से हूँ जहाँ ये Online Business का काम कोई नहीं करता। मैं अगर अभी भी किसी को बताता हूँ ना Online Business, तो बोलते हैं वो कैसे करते हो, ठीक है। उनको बस इतना समझ में आता है, दुकान खोल लिए, सामान रख लिए, माल बिक रहा है, तो चीज़ें चल रही है। लेकिन बिजनेस का मतलब सिर्फ इतना ही नहीं होता, ऑनलाइन में भी ऐसी होती है। ऑनलाइन में ऐसे नहीं बस कंप्यूटर में बैठो, मोबाइल में वीडियो डाले, बस और ऑर्डर पे बेच रहे हो, पैसा कमा रहे हो। अभी जैसे मेरा ऑर्डर आया अभी फिफ्टी सिक्स थाउजेंड का, तो अभी मैं वो सारे निकालूंगा, तो उसके भी एक वीडियो बनाऊंगा। और यूट्यूब में आप जाइए, यूट्यूब में आपको मैं प्रॉपर एक एक चीज़ें बताऊंगा कि जैसे कस्टमर्स भी बहुत सारे फ्रॉड करते हैं, वो कैसे आप बचेंगे, उनको कैसे पता चलेगा, पैकेजिंग कैसे होनी चाहिए, सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल बताऊंगा। बिजनेस करने के लिए सबसे, जैसे मेरे भी बहुत सारे सेलर हैं, ऑर्डर उनके भी बहुत कम आते हैं, तो वो भी मैं बताऊंगा कि अगर आप ऐसा बिजनेस करते हैं तो ऑर्डर कैसे लेके आए। मुझे तो खैर बिजनेस का आइडिया, क्योंकि मेरे जितने भी खानदान के लोग हैं सब सरकारी नौकरी वाले, मैं ही अकेला हूँ जो एज अ बिजनेस कर रहा हूँ। मुझे अभी भी ये शॉप ओपन किया तो मुझे डर लग रहा है कि मैं ऑफलाइन शॉप चला पाऊंगा कि नहीं चला पाऊंगा, ठीक है, क्योंकि मुझे एक्सपीरियंस है नहीं ऑफलाइन शॉप का। तो अभी हम लोग आपको अब मंडे से हम लोग शॉप प्रॉपरली स्टार्ट करने वाले हैं, तो मैं मंडे से प्रॉपर यूट्यूब में वीडियोस भी डालूंगा कि मैं पर डे शॉप में कितना सेल करता हूँ, क्योंकि मैं अब ये वीडियोस आप लोगों के लिए कम, अपने लिए ज़्यादा डालूंगा यूट्यूब में वीडियोस की मुझे क्या क्या स्ट्रगल हुआ था स्टार्टिंग से, क्योंकि ज़्यादा दिन अगर हो जाएगा तो मैं मतलब मैं तो शुरू से ही सोच रहा हूँ यूट्यूब वीडियोस बनाने का, बट सब काम मुझे करने पड़ते हैं क्योंकि यहाँ वैसे स्टाफ नहीं मिलते, वैसे स्किल स्टाफ नहीं मिलते, तो थोड़ा सा तकलीफ आती है कि चीज़ें बताने में, तो मुझे ही करने पड़ते हैं वो काम। तो अभी हम लोग रायपुर में, थोड़ी बड़ी सिटी है, तो अब मे भी हो सकता है मुझे मिल जाए, तो मैं सिर्फ यूट्यूब में, इंस्टा में, बाकी जगह सोशल मीडिया पे आ, सारा मैं चलाऊंगा, बाकी सेल्स एंड बाकी चीज़ों के लिए अपने स्टाफ रखेंगे, वो आपको प्रॉपर गाइड और इन्फॉर्म करते रहेंगे, ठीक है। तो उस हिसाब से चीज़ें हम लोग आगे चल रहे हैं और धीरे धीरे आने वाले टाइम पे हम लोग और भी आगे जाएंगे। तो अगर आपको बिजनेस करना है तो भी आप आ, मेरा यूट्यूब चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। ब्रांड फॉक्स करके भी एक चैनल है जहां मैं प्रॉपर टेक्निक्स बताऊंगा जो वाकई में सीरियस हैं एज अ बिजनेस करने के लिए ऑनलाइन, उनके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है। और कल का तो मोदी जी का मैं क्रिएटर अवार्ड देख के मैं अब तो सोच ही लिया हूँ कि भाई मोदी से मिलना है, इतना तो मेरा था, लेकिन कल का वो देख के कि भाई ऐसा तो पॉसिबल नहीं था कि मैं मिल पाऊँ इस लाइफ में तो। लेकिन अब ऐसा है कि अगर मैं क्रिएटिंग यूट्यूब में कुछ अच्छा करता हूँ और वो तभी तभी मिल पाएंगे जब अपन नॉन प्रॉफिटेबल काम करें। ऐसा नहीं कि मैं अपना यूट्यूब वीडियोस बना रहा हूँ, अपना कोर्स बेच रहा हूँ दस हजार बीस हजार का, तो वो एज अ बिजनेस हो जाएगा, तो फिर वो इम्पैक्ट, वो डेंट क्रिएट नहीं कर पाएगा। तो हम लोग क्या करेंगे कि मैं फ्री ऑफ कॉस्ट जो भी अपना एक्सपीरियंस है, जो भी अपना नॉलेज है, वो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे मैंने तीन साल में जीरो से स्टार्ट करके लिटरली एक रुपए भी बिना लगाए, सिर्फ एक इंटरनेट जियो का सिम और एक मोबाइल, वो भी टूटा हुआ, वो वहां से मैंने स्टार्ट की जर्नी और आज मैं एज अ शोरूम ओनर हूँ बोल सकते हैं। और मैं जल्दी फ्रेंचाइजी भी देने वाला हूँ। फ्रेंचाइजी में पहले भी बहुत लोगों ने पूछा, बट फ्रेंचाइजी मैं इसलिए नहीं दे रहा था कि जब तक मुझे पहले पर्सनल नॉलेज ना हो जाए मैं लोगों को फ्रेंचाइजी कैसे बांट दूं। तो वो चीज़ें हैं कि पहले मैं अपना फ्रेंचाइजी जो है खुद चलाऊं, मैं अपना शॉप, ऑफलाइन शॉप का एक्सपीरियंस खुद करूं। जैसे मैं ऑनलाइन में एक्सपर्ट हूं, मैं ऑनलाइन में आपको पूरी गाइड दे सकता हूं ए टू जेड, क्या तकलीफ आएगी क्या तकलीफ नहीं आएगी वो भी बता सकता हूं। अभी जो मैं तकलीफ झेल रहा हूं एकदम लेटेस्ट है ना, लेटेस्ट तकलीफ है जो मोस्टली 99% लोगों को अभी जो ऑनलाइन बिजनेस कर रहे हैं उनको नहीं आया होगा, वो मुझे आया है। अगर मैं वो उनको बता दूंगा कि भाई ये ये चीजें ना करो, इसमें आगे जाके ये तकलीफ होगी, तो उनके लिए बेटर होगा वो। तो वो सारे प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन भी मैं दूंगा, जो जो मुझे प्रॉब्लम आई है यहां तक बिजनेस लाने में, वो सारे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैं आपको बताऊंगा, ताकि आपको वो सॉल्यूशन, वो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन खोजने में तकलीफ ना हो। जैसे मुझे हो रही है, मैं दो महीने से भी परेशान हूं कि वो कहां से मिलेगा, कैसे मिलेगा प्रॉब्लम का सॉल्यूशन, अभी भी मुझे नहीं मिला है, तो अपन उसको सॉर्ट आउट करेंगे कैसे भी करके, और फिर वो मैं आपको बताऊंगा ताकि आप आने वाले टाइम पे आपको वो प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े जो मुझे होगा।
और मैं पहले ही बता रहा हूँ कि मैं कोई बिजनेस कोच नहीं हूँ, मैं कोई मोटिवेशनल स्पीकर नहीं हूँ, कोई मैं आपको ऐसा गाइड नहीं, मैं बस अपनी जो एक्सपीरियंस है, जो मैंने फेस किया है, जो मैंने प्रॉब्लम फेस किया है, हो सकता है कुछ प्रॉब्लम मैंने फेस नहीं किया जो आप लोगों ने किया है, तो वो हम एक कम्युनिटी बिल्ड करेंगे जहां हम दोनों आप जो भी ऑनलाइन बिजनेस करने वाले हैं सब आपस में अपने प्रॉब्लम शेयर करेंगे। मुझे सेल्स का कोई तकलीफ नहीं है, मेरे पास ऑर्डर्स तो ऑलरेडी आते हैं, जैसे मैंने बताया कल ही मेरे पास कनाडा के ऑर्डर्स आए हैं और भी लोकल ऑर्डर्स थे, मतलब कल अस्सी नब्बे हजार के ऑर्डर्स हैं, तो पर डे मेरे फिफ्टी के आसपास ऑर्डर आ जाते हैं, तो ऑलमोस्ट काफी है, उतना ऑर्डर्स काफी है यार। नॉर्मल छोटी सिटी में सर्वाइव करने के लिए, छोटा ब्रांड चलाने के लिए उतने ऑर्डर्स काफी होते हैं। एक डेढ़ करोड़ का टर्नओवर शार्क टैंक में भी नहीं जाते, शार्क टैंक में भी तीस पैंतीस लाख के टर्नओवर वाले पहुंच जाते हैं, बट मैं शार्क टैंक अभी नहीं जाऊंगा। उसके लिए चाहिए टीम, उसके लिए चाहिए प्रॉपर प्लानिंग, जो कि मेरे पास अभी नहीं है, क्योंकि मैं छोटे सिटी में हूं तो मुझे गाइड करने वाला नहीं है। तो आप भी अगर छोटी सिटी में और बाकी लोगों को आप बिजनेस देखोगे तो बड़े बड़े सिटीज में उनके पास बहुत सारी चीजें होती हैं, वो हमको नहीं मिल पाती। तो वो चीजें मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा कि आप लोग जो हैं छोटे सिटी में हो, बड़े सिटी में हो, गांव में हो, कहीं भी हो, आप घर बैठे बैठे फोन से ही काम कर पाओगे और वो चीजें कर पाओगे। और इसका कोई चार्जेस नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। बस आपको वीडियोस देखनी पड़ेगी और लाइक करना पड़ेगा, क्योंकि बढ़े बढ़ूंगा तब तो मैं मोदी से मिल पाऊंगा ना यार। तो मोदी जी से मेरे को आगे मिलना है। तो मैं कल के फुल इंप्रेस हूँ। कल तो मैंने पूरा वो वीडियोस देखा, कल भी ऑफ भी था महाशिवरात्रि के कारण, तो मैंने आराम से वो वीडियोस देखे, तो थोड़ा अंदर से गूज बम्प आया और मुझे भी एक लगा कि हाँ यार, इतना दिन से मैं, मेरे पास चांस तो था कि मैं वीडियो बनाऊं, मैं कर सकूं, बट मुझे अंदर से कोई कॉज नहीं आया कि यार क्यों क्या करना, मुझे कोई फेम की जरूरत नहीं है, मुझे कोई अपना फेस नहीं चमकाना है, कोई मुझे कोई इन्फ्लुएंसर बनना नहीं है। बट ऐसा है कि आज की डेट में क्रिएटर जब बनना ज्यादा जरूरी है। अगर आपको बिजनेस करना है तो भी आपको क्रिएटर बनना पड़ेगा, आपको अगर आ, कहीं अपना बिजनेस को आगे ले जाना तो भी आपको आज की डेट में बिजनेस मैन बनने के लिए भी आपको इन्फ्लुएंसर बनना पड़ता है, क्रिएटर बनना पड़ता है। तो असली बिजनेसमैन वही होता है जो टाइम के साथ अपना माइंडसेट चेंज करे। मुझे अपना फेस चमकाने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, मुझे इन्फ्लुएंसर बनने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, मुझे फर्क नहीं पड़ता मैं कहीं जाऊं और लोग मुझे बोले अरे ये तो zevar वाले। लेकिन अब वो चीजें करनी पड़ेंगी क्योंकि उससे बहुत बूस्ट मिलता है बिजनेस को। तो अपन धीरे धीरे वो सारी चीजें आगे आने वाले टाइम पे करेंगे अपन और यूट्यूब वीडियोस बनाएंगे। तो बस आपको सपोर्ट चाहिए, बाकी तो मैं करते रहेंगे, अपन आगे बढ़ते रहेंगे, ठीक है। तो अगले साल या उसके अगले साल क्रिएटर अवार्ड तो यार अपने को चाहिए, इसीलिए मैं पैसा नहीं ले रहा हूं आप लोगों से, ठीक है। पैसा के बदले आपको बस लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और शेयर करना है लोगों को, क्योंकि मेरा एम पैसा कमाना नहीं होगा वहां पर। मेरा एम है कि अपने आप को रिकॉग्नाइज करवाना एज अ मतलब प्राइम मिनिस्टर से, और क्रिएटर अवार्ड मेरा, क्योंकि कॉज अभी तक मुझे नहीं मिला था यूट्यूब वीडियो बनाने का, तो वो कॉज मुझे कल मिल गया और अंदर से वो ट्रिगर किया कि हाँ भाई अपन भी ऐसा करते हैं, ऐसे में तो कभी नहीं मिल पाएंगे, कितने करोड़पति भी बन जाए, कितने बड़े बिजनेसमैन भी बन जाए, ऐसा आ, मिल पाना पॉसिबल नहीं होगा। तो शॉर्ट टर्म में ये सबसे बेस्ट है रास्ता मोदी जी से मिलने का। तो वो चीज़ मैं आने वाले टाइम पे करूँगा। और मैं ब्रांड फॉक्स मेरा चैनल है, वहाँ मैं आपको डिटेल वीडियो बनाऊंगा कि मैंने कैसे स्टार्ट किया, आप कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, बहुत सारे लोग वीडियोस बनाते हैं, ज्वेलरी सेल करते हैं, कपड़े सेल करते हैं, बहुत सारी चीज़ें सेल करते हैं, उनको वो चीज़ नहीं मिल पाती। ऐड चलाते हैं, ऐड चला चला के पैसा बर्बाद करते हैं, एक लाख का ऐड चला रहे हैं, पचास हज़ार की सेल आ रही है, दस हज़ार प्रॉफिट, नब्बे हज़ार का लॉस, ऐसा चलता है, ठीक है। तो वो चीज़ें मैं बताऊंगा, मैं एड वेड रन नहीं करता, तो वो एड्स भी हम लोग रन करेंगे क्योंकि बिजनेस अभी बूस्ट वाले लोग अपने आ गया है और चीज़ें कंटेंट बनाना वो सारी चीज़ें हैं। तो मैं आपको सारा चीज़ें ए टू जेड नॉलेज दूंगा। और अब क्या है कि शॉप में हूँ तो प्रॉपरली अपन चीज़ों को आगे एक्सप्लेन भी करेंगे, आगे चीज़ें बढ़ाएंगे भी, और अब बिजनेस के लिए भी जरूरी है। और मैं बताया ना, असली बिजनेसमैन वही होता है जो टाइम के साथ अपने आप को बदलता है। तो पहले ये चीजें चल जाती थी कि या तो भाई मैं बहुत पैसा फेंकूं ऐड में, चला दूं ब्लिंग बैग जैसे, बाकाबुशी शूज जैसे, मतलब तुम इंस्टा खोल रहे हो अपना ही ऐड दिख रहा है, तुम फेसबुक जा रहे हो अपना ही ऐड दिख रहा है, गूगल खोल रहे हो अपना ही ऐड दिख रहा है, उसमें पैसा पानी की तरह बहाना पड़ता है, ठीक है। इतना पैसा अगर मैं बहाऊंगा तो जो ज्वेलरी आप ले रहे हो ना, जैसे ये ज्वेलरी तैंतीस सौ रुपए की है, ये आपको साढ़े छह हजार तक की पड़ेगी। ये ज्वेलरी आपको थर्टी टू हंड्रेड की है, ये आपको पांच हजार छह हजार की पड़ेगी। तो मैं आप लोगों के ऊपर बटन नहीं डालना पड़ता, क्योंकि नहीं चाहता। जैसे वो एक है ना परफ्यूम वाला बंदा, वो ऐड चला चला के इतना हो गया कि उसके बिजनेस लॉस चला गया। शार्क टैंक वाला, शार्क टैंक खैर अभी मैं ज्यादा देखता नहीं, पहले देखता था अश्नीर के टाइम पे, वो एकदम क्लियर बंदा था, मेरे जैसा बंदा था, एकदम जो रहता है मुंह पे बोलता है, इधर उधर एक्सक्यूजेस वाली बात नहीं होती, ठीक है। तो ये सारी चीजें मैं ऐड चला के और बाकी चीजें करके नहीं करना चाहता, मैं ये ऑर्गेनिकली करना चाहता हूँ, ताकि मैं ये ज्वेलरी आपको वही प्राइस में दूं जो इसकी एक्चुअल प्राइस है। मैं अगर ऐड चलाता हूं एक ज्वेलरी बेचने के लिए, मान लो इस ज्वेलरी के लिए एक कॉस्ट सेलिंग इसकी आठ सौ रुपए आती है, मतलब आप तक पहुंचने का ऐड का, तो ये अगर बत्तीस सौ की तो चार हजार में मुझे बेचनी मजबूरी है, ऐसा है। तो उस हिसाब से चलता है। ऐसा नहीं है कि जितना ज्यादा जिसका ऐड देखोगे ना उसकी ज्वेलरी उतनी महंगी होती है। अपना ऐड आप लोगों ने बहुत कम ही देखा होगा, ठीक है। कभी कभी अपन बूस्ट वूस्ट कर लेते हैं, बाकी ऐसा प्रॉपर ऐड नहीं चलाते। और फिर भी हमारे Instagram पे काफी अच्छे ऑर्डर्स आ जाते हैं। और मैं अभी वीडियोस बनाना स्टार्ट करूंगा यूट्यूब पे, तो आप यूट्यूब पे अगर प्रॉपरली मुझे लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे तो वहां से भी अर्निंग होगी। वो मैं अपने ऐड पे चला दूंगा और आपको ज्वेलरी सेम प्राइस में दूंगा। मैं चाहता हूं कि मैं जो अफोर्डेबल ज्वेलरी, मेरा मेन मिशन यही है कि जो ये ज्वेलरी जो मार्केट में आपको चार हजार, पांच हजार, छह हजार में मिल रही है, वो ज्वेलरी अच्छी सर्विस के साथ। अभी मेरी सर्विस थोड़ी सी वो है क्योंकि हम लोग इतने सारे रिप्लाई कर नहीं पाते, उतने स्टाफ मैं हायर नहीं करता क्योंकि उससे प्राइसिंग बढ़ती है। तो वो चीजें मैं आने वाले टाइम पे आप लोगों के लिए करूंगा कि जैसे यूट्यूब से अगर मेरी अच्छी खासी अर्निंग होती है तो यूट्यूब का मैं जितना ऐड चलाने पे लगा दूंगा, सर्विस पे लगा दूंगा, ज्वेलरी की प्राइस वही रहेगी। तो अल्टरनेटिव ऑप्शन, तो आप लोगों को भी यूट्यूब में मुझे सपोर्ट करना पड़ेगा और वहां पर चीजें मैं आपको प्रॉपर गाइड भी करूंगा कि आप अपना ऑनलाइन बिजनेस करना चाहते हैं तो कैसे स्टार्ट करें। मैंने अभी दो तीन डाले, उसमें 99% लोगों, 99 या 95% लोगों ने बोला कि हाँ वो करना चाहते हैं। फेस कैम वीडियोस के लिए मैंने पूछा तो फेस कैम में भी एटी परसेंट लोगों ने बोला कि हाँ फेस के साथ वीडियो बनाइए तो अपन फीमेल मॉडल भी हायर करेंगे जो आपको प्रॉपर गाइड करके, जैसे पहन के ये सारी चीज़ें करके आपको बताएंगी और वहाँ से फिर आप परचेस कर पाएंगे, उसमें डाउट भी कम रहेगा और तकलीफें भी कम रहेगी। और wholsale बल्क में भी हम लोग ऑर्डर आने वाले टाइम पे प्रोसेस करने वाले हैं। तो बहुत सारी चीज़ें होने वाली नई, और नए सिटी में आए हैं, नया शॉप है, नया चीज़ें हैं, तो सब कुछ नई होगी और कुछ अच्छी होगी, कुछ धमाकेदार होगी। एक्सपीरियंस का मैं ऑफलाइन शॉप का, तो बस आप लोगों से उम्मीद है कि सपोर्ट करते रहिए, तो अपन एक्सपीरियंस बढ़ाते रहेंगे और वो एक्सपीरियंस मैं आपको देते रहूँगा आने वाले टाइम पे, और मैं आपको चीज़ें बताऊंगा, सिखाऊंगा, बहुत सारी चीज़ें करने वाले हैं। तो फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं ब्रेक के बाद। मैं जल्दी वीडियो आपको यूट्यूब में डाल दूंगा और वहां से आप जाके देख लीजिएगा। zevar नाम से आप जाएंगे, zevar jewellery या zevarbsp नाम से सर्च करेंगे तो आपको दिख जाएगा अपना zevar वाला। अगर आपको बिजनेस रिलेटेड चीजें करनी है तो आपको brand fox dot in, brand fox पे आप जाएंगे तो वहां आपको चीजें मिल जाएंगी और वो आप प्रॉपरली चेक कर पाएंगे, वहां से सारे वीडियो एक्सेस कर पाएंगे। फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। और मैं कोशिश करूंगा जितने अच्छे कंटेंट हो सके मैं बनाने की। मेरे पास सामान सब है, बस टाइम की कमी हो जाती है, क्योंकि कभी किस कस्टमर का ऑर्डर नहीं मिला, कभी किसका रिटर्न हो गया, कभी किसी का डैमेज हो गया, कभी किसी का कुछ हो गया, कभी किसी का रिफंड करना है, तो ये सारी चीज़ें मुझे ही देखनी पड़ती है। तो मैं अपने तरफ से बेस्ट करने की कोशिश करूंगा। आप लोग बस ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए जैसा पहले किया था। अभी एक डेढ़ साल से हमारा एंगेजमेंट थोड़ा डाउन है क्योंकि मैं लाइव नहीं आ पाता था, मैं रील्स नहीं डाल पाता था, तो वो मैं फिर से करूंगा अकेले, बाकी चीज़ों के लिए स्टाफ हायर करूंगा और फिर से हम लोग की एंगेजमेंट अच्छी होगी। और बस ये अभी एक दो तीन चार है, चार के बाद आगे और भी जगह खाली है, ये भी हमको फुलफिल करना है, वो भी हमको आगे बढ़ाना है। पूरा पैकअप पैक हो जाएगा तब मजा आएगा, ठीक है। तो बस अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं ब्रेक के बाद। Bye bye, good night.